ओम नमः शिवाय। नमस्कार मित्रों, इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं कि जिन लोगों का नाम इंग्लिश अल्फ़ाबेट के वाई अक्षर से शुरू होता है तो उन लोगों के जीवन में साल 2022 में क्या-क्या परिवर्तन, क्या-क्या बदलाव होगा। मित्रों, यदि आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को बड़े ही ध्यान से आपको सुनना होगा, क्योंकि यह वीडियो वाई नाम के लोगों के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण एवं उपयोगी है। मित्रों, इस वीडियो के अंत में आपके आने वाले समय का अनोखा टोटका है, तो आप उसे भी देखें ताकि आपका आने वाला समय बेहतर एवं शानदार हो सके। मित्रों, यदि आप अपने जन्म कुंडली, हस्तरेखा या अपने जीवन के बारे में कोई भी बातें अगर आप जानना चाहते हो तो अभी आपके सामने डिस्प्ले पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा WhatsApp Number है, जिस नंबर पे यदि आप मुझे व्हाट्सएप करते हो तो आपकी बात मेरे से हो जाएगी। तो कुछ भी जानने के लिए मैसेज अवश्य करें। तो मित्रों, अब आगे हम लोग बात करने वाले हैं कि जिन लोगों का नाम वाई अक्षर से शुरू होता है तो उन लोगों के जीवन में 2022 में क्या-क्या बदलाव होगा। सबसे पहले बात करते हैं आपके पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में शिक्षा के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा। मित्रों, आने वाले समय में आपको अपने पढ़ाई लिखाई, अपने शिक्षा के क्षेत्र में समय के दुरुपयोग से बचना होगा एवं आप में से जो भी जातक आने वाले समय में प्रतियोगी परीक्षा में भाग लेना चाहते हैं तो आपको मेहनत, परिश्रम बहुत ज़्यादा करना होगा, क्योंकि आने वाले समय में यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपकी पढ़ाई लिखाई, आपके शिक्षा के क्षेत्र में परेशानी का सामना आपको करना होगा। तो आने वाले समय में इन बातों का ध्यान आपको रखना चाहिए। दोस्तों, आप में से जो भी जातक पढ़ाई लिखाई के कारण अपने घर से बाहर जाना चाहते हैं तो आने वाले समय में आपको घर से बाहर जाने का मौका अवश्य मिलेगा, लेकिन ऐसे मौके को बर्बाद करने से आपको बचना चाहिए। दोस्तों, आने वाले समय में यदि आप अपने पढ़ाई लिखाई में यदि आप भाग्य के भरोसे बैठे होते हैं तो आपके पढ़ाई में आपको परेशानी का सामना बहुत ज़्यादा करना होगा। दोस्तों, आने वाले समय में आपको अपने पढ़ाई लिखाई में अपनी एकाग्रता को बहुत ज़्यादा मजबूत करनी चाहिए। जिन चीज़ों के कारण आपका मन भटक जाता हो, जिन चीज़ों के कारण आपकी मानसिक शांति भंग हो जाती हो, तो आने वाले समय में इन चीज़ों को आपको दूर करना चाहिए। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं आपके परिवार, आपके पारिवारिक जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में पारिवारिक जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय बहुत ज़्यादा शानदार होगा। मित्रों, साल के शुरुआत में भगवान शनि की दृष्टि आपकी राशि के तीसरे घर में होगी एवं भगवान शनि की दृष्टि तीसरे भाव में होने के कारण आपकी क्षमता में बहुत ज़्यादा इजाफा होगा। आपका पारिवारिक जीवन बहुत ज़्यादा शांतिमय होगा। मित्रों, साल 2022 में गुरु बृहस्पति की दृष्टि आपकी राशि के चौथे घर में होगी एवं आपके परिवार में शांति बनाने में भगवान शनि के साथ गुरु बृहस्पति का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा। मित्रों, आने वाले समय में जो आपके परिवार के दुश्मन होंगे, जो आपके घर के शत्रु होंगे, तो अपने दुश्मनों पर आपकी विजय अवश्य होगी। एवं इसके अलावा आने वाले समय में आप अपने समाज की भलाई के लिए कोई भी महत्वपूर्ण कदम उठा सकते हैं। लेकिन मित्रों, साल 2022 में आपके घर परिवार में पैसों के कारण या ज़मीन जायदाद के कारण कुछ समय के लिए बहुत ज़्यादा अशांति होगी। कुछ समय के लिए आपके घर के सभी लोगों के बीच में तनाव एवं मनमुटाव बहुत ज़्यादा होगा। तो मित्रों, ऐसे हालात में आपको अपने पारिवारिक जीवन के प्रति बहुत ज़्यादा सावधानी बरतनी चाहिए। तो इसके बाद बात करते हैं आपके वैवाहिक जीवन एवं आपके प्रेम जीवन के बारे में। मित्रों, आने वाले समय में आपका वैवाहिक जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके जीवन में कोई भी परेशानी, कोई भी समस्या होता है तो उस परेशानी में आपके जीवन साथी का सपोर्ट आपको बहुत ज़्यादा मिलेगा एवं जीवन साथी के सपोर्ट के कारण आपका वैवाहिक जीवन बहुत ज़्यादा मजबूत एवं बेहतर होगा।
लेकिन मित्रों, साल 2022 में आपके घर वालों के कारण आपका वैवाहिक जीवन कुछ समय के लिए बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो ऐसे हालात में अपने वैवाहिक जीवन को मजबूत करने का प्रयास आपको करना चाहिए। मित्रों, आने वाले समय में यदि आपके प्रेम जीवन की बात करें तो प्रेम जीवन के दृष्टिकोण से आपका समय सामान्य रहेगा, न ज़्यादा मजबूत न ज़्यादा खराब। मित्रों, आने वाले समय में आपको अपने प्रेम जीवन में अपने वाणी एवं अपने व्यवहार में बहुत ज़्यादा मधुरता लानी चाहिए। आने वाले समय में आपको अपने व्यवहार को, अपने वाणी को बहुत ज़्यादा मधुर बनाना चाहिए, क्योंकि यदि आप ऐसा नहीं करते हैं, यदि आपके व्यवहार में उग्रता होता है तो आपका प्रेम जीवन बहुत ज़्यादा खराब होगा। तो मित्रों, इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले समय में किस टोटके को आजमाने के बाद आपका समय बेहतर एवं शानदार होगा। मित्रों, आने वाले समय में अपने समय को बेहतर एवं शानदार बनाने के लिए आपको माता दुर्गा की पूजा करनी चाहिए। अपने पूजा पाठ से माता दुर्गा को आपको खुश करना चाहिए। मित्रों, यदि आप ऐसा करते हैं तो आपके जीवन में कोई भी परेशानी नहीं होगा। तो मित्रों, इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दे, साथ में इस चैनल को आप सब्सक्राइब कर दे एवं इस वीडियो के नीचे हरे हरे महादेव कमेंट कर दें एवं इस वीडियो को आप हर जगह शेयर कर दे। धन्यवाद। जय सिया राम, राधे राधे।